है कि Imam Karma कि आपसर में याज की साथ श्येयर कनें डिय वाहम मेद टोनες अब गर पर किस तरत टोन के रुपिक में आज की रेसिपी में आज आप 148,000 बेशन कि बहुत ने हैंकि बहुत सिंपल है इज़ी तरीकर तोनर क्यों लगाना चाहिए है टोनर स्किन को हायडरेट करते हैं तो एट की पीण ूर्ट होता है इसको मैंटेन करके कुकुम्बर टोनर बनाने के लिए जी हमें एक कुकुम्बर इसको मैं सबसे पहले छीन लूँगी छीन लेक बाद इसके छोटे छोटे टुकडे कर लूँगी फिर इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस लूँगी अच्छे से पीस ना है इसको अब इसको छान लूँगी तो इसको मैंने चान ले आए अब एक निम्बू इसमें डालूँगी मैं ताकि ये निम्बू डालने से यह होगा कि ये उनर फ्रेश रहेगा जल्दी खराब नहीं होगा तो इसमें मैं एक पूरा निम्बू डाल दूँगी अब इसमें मैं दो चमच गुलाब जल डालूँगी मैं अडाबर का गुलाब जल डाल रहे हूँ आप किसी भी ब्राण का गुलाब जल डाल सकते हैं तो टोनर हमारा बनकर कम्पलीट हो चुका है अब मैं इस खाली BOTLE में मैं इसको भड़् दूंगी यह इस्प्रेड बोतल नहीं है क्योंकि एक मेरे पास इस्प्रेड बोतल थी उसमें एक दूसरा टोनर पढ़ा है इस वज़े से मेरे पास यह है इसलिए मैं इसमें बढ़ रहे हूँ अगर आपके पास इस्प्रे बोतल हो तो आप उसमें ही बढ़िएगा तो टोनर मेने इसमें बढ़ दिया है तो यह हमारा DIY टोनर बन कर तयार हो गया है फ्रीज में रखकर ठंडर नन अपने फेस पर अपलाई करी है आपको बहुत ही अच्छा लगेगा तो टोनर मेना बन चुका है कुछ इस तरह से बना है आप इसको 7-8 दिन तक फ्रीज में इस्टोर करके रख सकते हैं जब भी आपको टाइम मिले आप ठंडा रणा अपने फेस पर इस्प्रे करी आपको काफी हद तक फाइदा मिलेगा मैं इस्प्रे करके बता दी बटी इस्प्रे बोतल नहीं इस वज़े से नहीं कर पा रही हूँ तो आई होफ आज के वीडियो आपके लिए helpful रहा हो अगर वीडियो पसंदा दी वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें मैंने चैनल को मिलती हूं इस वीडियो के साथ तब तक लिए टेक केर बबड़ब